सभी किसान भाइयों को नमस्कार। साथियों, इस समय मैं धान के खेत के पास हूँ और ये गांगर पधाना जो मेन रोड है, तरावड़ी एक जगह है नीलोखेड़ी हल्का में, करनाल ज़िला में। तो मैं वहाँ से निकला तो मैंने काफ़ी खेतों में देखा कि बारिश का जो पानी है वो तो अब नीचे हो गया है, मगर आ, कुछ खेतों में सफ़ेद रंग की तितलियाँ जो हैं, ये छोटी सी सफ़ेद मक्खी भी इसको हम कह सकते हैं, ये धान के पत्तों में बहुत दूर तक चमकती हुई चिपकी हुई दिख रही हैं। और ऐसा ही मैंने किसानों से जब पूछा तो जो दूसरा ब्लॉक है हमारा, उस तरफ काछवा गांव के पास सफ़ेद मक्खी की जगह ब्राउन से रंग की, भूरे रंग की वो मक्खी हैं। आगे वीडियो में हम आपको दिखाएंगे। तो मैंने ये देखा कि ये नुकसान धान को कर रही हैं या कर सकती हैं। ये जो दोनों ही तरह की मक्खी हैं या तितली जैसी शक्ल की हैं, ये जो हैं हाल ही में एकदम से आई हैं बारिश के बाद। तो ये वायु में आर्द्रता ज़्यादा होने के चलते बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती हैं और अंडे देती हैं और दिन दिन में ये फैल जाती हैं। कुछ किसान भाइयों का ऐसा मत है कि जब ये तितलियाँ दिखती हैं इस प्रकार की सफ़ेद या भूरे रंग की धान की फसल में, तो उसके तुरंत बाद ही तेला भी आता है और gobhkisundi भी आती है। तो सभी किसान भाई ध्यान देंगे, अपने अपने खेत में जाके देखेंगे कि क्या ये तितलियाँ जैसी सफ़ेद या भूरे रंग की मक्खी जो हैं, ये इनके पत्तों पर चिपकी तो नहीं हुई हैं। अगर चिपकी हैं तो उनको ज़रा उड़ा के देखें तो बड़ी तेज़ी से फुर्ती से उड़ जाती हैं। तो ये जो तितलियां हैं या सो कॉल्ड सफ़ेद या भूरे रंग की मक्खी सी है, ये बड़ी तेज़ी से अंडे देती हैं और इनकी खुद की अवस्था जो है ये सात दिन के आसपास ही होती है, मगर उससे पहले ही ये प्रजनन करती हैं और अंडे देती हैं पत्तों के नीचे की सतह में, जो कि दिखते नहीं हैं। और पत्ते के नीचे जब अंडे दे देती हैं तो उसमें कुछ ही दिनों में एक निम्फ बन जाता है, अंडा हैच आउट करता है जब उसमें से आगे बच्चा बनने की प्रक्रिया होती है। तो उस निम्फ का जो तरल द्रव्य होता है वो बहुत ही चिपचिपा सा होता है और ये पत्ते को निम्फ जो है ये धीमे धीमे खाती रहती है और पत्ते को जितनी भी इस अवस्था में बनाया गया भोजन है उसमें जो पौधे में संग्रहित की गई ऊर्जा है, एनर्जी है, जो कि अब गोब में आने पर बीज बनाने में वो एनर्जी इस्तेमाल होनी है, वो पूरी तरह से मिलती नहीं है। वो निम्फ अपने ही बढ़ने के लिए, ग्रोथ के लिए इस्तेमाल करती है, पत्ते में से चूसती रहती है, जिसके चलते पत्तों में धब्बे आने शुरू हो जाते हैं और पत्ते जो हैं पीले पड़ने भी शुरू हो जाते हैं। तो किसान भाई ध्यान देंगे कि इस प्रकार के जो कीट हैं उनका प्रबंधन जो है वो पेस्टिसाइड से ही होगा। हालांकि मैंने पिछली वीडियो में कहा था भाई किसी भी हाल में हो सके तो पेस्टिसाइड का इस्तेमाल अब हम नहीं करेंगे, मगर वो बात लागू होती है जहाँ पर गोब से बाहर आ गए हैं और दाने बनने लग गए हैं, वहाँ कोई ख़तरा नहीं है। मगर अभी क्योंकि ये गोब अवस्था से पहले का खेत है, ये उन्हीं जगह पे ही ज़्यादा है जहाँ पर अभी बाली बाहर नहीं आई है और बाली बनने में कुछ दिन हैं, तो इस पर पेस्टिसाइड का स्प्रे किया जा सकता है, क्योंकि ये पेस्टिसाइड जो है पेस्ट को आ, मार देंगे। तो इन तितलियों को आ, मारने के लिए कि अंडे ना दें तो इमिडाक्लोप्रिड जो है सत्तर परसेंट डब्ल्यू जी, इसका 12 से 14 ग्राम प्रति एकड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं आप, या इमिडाक्लोप्रिड सत्रह पॉइंट अस्सी प्रतिशत एस एल जो है वो भी आप 40 एम एल के आसपास प्रति एकड़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और ध्यान रहे, जो भी भैया स्प्रे करें या आप स्वयं स्प्रे करते हैं तो ये दवा जो है ये पत्तों के नीचे की ओर भी स्प्रे होना चाहिए। ये हवा में नहीं उड़ाते जाएं, बहुत तेज़ी में करते हैं कुछ लोग।
एक और दवा भी आप पूछ सकते हैं। ये मक्खी आप देख रहे हैं, ये कितनी छोटी सी है, सूक्ष्म सी, और ये अब उड़ेगी। कितनी फुर्तीली है ये। आप इनको अपनी फसलों में बचाने के लिए भूरे रंग की आप देख रहे हैं, ये दूसरी तरह की है, मगर दोनों ही रस चूसक मक्खियां हैं। आप एसिटेमिप्रिड 20% एस पी और बाईफेंथ्रिन 10% ई सी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अपनी फसलों का ध्यान रखें। नमस्कार।